तो फ़ाइस लेटाफ फोटो एडिटिंग तो यार अगर आप फोटो एडिटिंग करना चाहते हो या सीख रहे हो इन 2021 में आपको कोई लेटाफ चाहिए एंड अगर आपको बड़िए चालिस थाले यह वीडियो श्रिचल आपके लिए स्टार्ट करते हैं बात करते हैं अब इन दो तो वीडियो के साथ बने रहेए मैं नोटबूक 14 को अगर इस लप्ताप की बात करने का अप्शियं को सबसे पहले 2020 में बहुत लोग ने इसको पसंद किया है अब मैं इसके मानस पॉइंड की बात कर लेता हूँ मानस मानस की बात करूँ आपको 8GB RAM तो मिल जाते है लेकिन उसको अपगरेंड करने का option नहीं मिलता जो कि सच में एक minus point आ जाता है तो भई अगर आपने इस laptop के और जान है आप जा सकते हो इसकी display quality बहुत सही है इसका track pad बहुत सही है and built quality भी आपको बहुत अगरी मिल जाते है मैं main specification की बात कर लें तो थोड़ा सक deeply आपको बता देता हूं तो display की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती जो की एंटीक लिए display आप और sensor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती प्रस आपको 512GB SSD देखने को मिल जाती ग्राफिक कार की बात को इंटल यूएच्टी ग्राफिक कार भी मिल जागा आपको MX350 2GB के साथ भी ग्राफिक कार देखने को मिल जागा उपरेनी सिस्टों की बात करूं आपको Windows 10 मिल जाती है बैंटरी की बातों को 10 hours का बैंटरी backup परवाइड कर देता है प्लस आपको 65W का fast charger देखने को मिल जाता है प्राइस की बात करूं आपको 41,000 के बड़र में MI notebook fording देखने को मिल जाएगा तो यहर मिल स्पेसिफिकेशन तो मैंने आपको बता दिये MI notebook fording के अभी मैं आपको यह भी बता देता हूँ इसको number 5 पर रखने का सिर्फ यह रीजन है कि आपको 8GP RAM जो upgrade करने का option नहीं मिलता जो कि सच में का minus point आ जाता है तो भी अगर आपने जाना MI notebook fording के आप आप जा सकते हो वैसे laptop देखा जाए पूरा loaded मिल जाता है अगर आपको student हो अगर आप office work के लिए चाहिए अगर आपने video acting करने है 1080p पर अगर आपने gaming करने है अगर आप like coding करते हो programming करते हो engineering student हो अगर आपने like कोई भी heavy software भी यूज़ करना है आप इस laptop पे normally easily कर सोगे लेकिन मैंने आपको minus part भी बता दिया और कोई भी इसका minus part नहीं है इसका battery backup बहुत जाला सही है आपको 10 hours का battery backup प्रवाइड करने ये laptop जो मैं आगे laptop बताऊंगा ना किसी में आपको इतना battery backup नहीं मिलता अभी आगे बात करते है नंबर 4 की नंबर 4 की बात करूं नंबर 4 पर यार मैंने रखिया HP 14 को अगर इस laptop की बात करूं सबसे पहले यार मैं बात करता हूं कई बंदे मुझे मैसी करते हैं मुझे HP का laptop चाहिए मुझे Dell का ही laptop चाहिए अगर आप भी उनमें से आते हो आप जा सकते हो HP 14 की और अगर इसके specification की बा अगर आप 41,000 या 42,000 पे कर सकते हो आपको i3 11th generation के साथ मिल जागा लोग जो की latest processor है बहुत अगरा processor अगर आप में कोई heavy software यूज करना आप कर सकते हो आपको 8 GP RAM मिल जाते है जो कि आप upgrade कर सकते हो 16 GB तक जो कि इसका plus point आ जाता है मैं main specification की बात करी लेता हूं आपसे deeply बात कर ही लेते हैं तो display की बात करूं आपको 40-inch full HD display मिल जाती है जो कि 16 refresh rate के साथ आते है प्रसेसर की बातों को i3 10th generation के साथ मिल जागा आपको 11th generation के साथ मिल जागा storage की बात करूं आपको 8 GB RAM मिल जाती प्लस upgrade आप कर सकते हो 16 GB तक प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफ प्राइस की बात करूं इसका प्राइस आपको 41 दाओ उनके budget में HP 14 देखने को मिल जागा तो यह मैंने आपको बता दिया HP 14 कि इसमें आपको i3 देखने को मिल जागा 10th generation के साथ 11th generation के साथ भी मिल जागा अगर आप 11th generation की आओ जा सकते हो आपके लिए best deal हो सकते है मैंने link प कहा देना जाता हूं फिर से repeat कर देना जाता हूं जो भी आपको laptop बता रहा हो ना for students के लिए अगर आप engineering करते हो उसके बाद coding करते हो programming करते हो photo acting करते हो video acting करना जाते हो 1080p पर end भी अगर आपने normal setting पर gaming करनी है आप इन laptop पे कर सकते हो बस में आपको इतना फिर से कहा देना चा पीबी मिल जाता तो आपको ram expendable करने को कहता ही ना ठीक है तो आप ram को expendable कर लेना ताकि अगर आपने कोई software यूज करना होगा वो normally smoothly चल देगा ठीक है आप आगे बात करते हैं number three की number three पर मैंने रखी है Lenovo IdeaPad Slim 3i को अगर इस laptop की बात को आपको बहुत पसंद आने वाला अगर आपका budget 40,000 से भी कम है यह laptop आपको 37,000 के budget में मिल जाता है प्लस आपको इसके साथ यार इनो वो जो है laptop bag देखने को मिल जाता है तो अगर आपने laptop को कहीं carry करना है आप वो carry कर सकते हो प्लस मैं आपको बता नहीं चाहते हो इस bag की price में 2000 देखने को मिलती है तो यार इस laptop का price हो जाता है 35,000 प्लस बैज अगर आप SBI या HPFC कार यूज कर ले तो आपको 5% या 10% आफ भी देखने को मिल जाता है अगर आप उसको use कर लोगे आपका 5,000 और भी less हो जागा तो इस laptop का price आपको 30,000 मतलब 30,000 के बदर में आपको ये laptop देखने को मिल जाता है laptop बहुत ज़्यादा तगड़ा है इस price range में Lenovo हो गया इस सर हो गया बहुत ज़्यादा सही deal प्रवाइड करते हैं customer को मैं दिल से चाहता हूँ भी अगर आप आपका budget सौरी कम है तो इस laptop को एक बार आप चैकोड जरूर करना Lenovo IdeaPad Slim 3 को मैंने link प्रवाइड किया आपको description box में देखने को मिल जागा अभी बात करते हैं दिस्प्ले की तो 15.16 आपको full HD plus display मिल जागे जो की 16 refresh rate के साथ आते है पर सैसर की बात करूँ आपको i3 10th generation के साथ में मिल जागा 11th generation के साथ में मिल जागा आपको time मिल जाते है प्लस आपको MS Office मिल जागा 2019 वर्जन बैंटरी की बात करूँ आपको 7 hours का बैंटरी बैकप परवाइड कर देता प्राइस की बात करूँ इसका प्राइस मैंने आपको पहले भी बता दिया 35,000 के बज़र में आपको 10th generation मिल जागा एंट 45,000 के बज़र में आपको 11th generation के साथ Lenovo IdeaPad Slim 3i देखनी को मिल जाएगा तो यार में स्पैसिफिकेशन मैंने आपको लैप्टॉप के बता दिया लैप्टॉप पूरा तगड़ा अगर आपने इसके हो जाना है आप नौरी स्मूथली जा सकते हैं अभी आगे बात करते हैं नंबर टू की बात करो नंबर टू पर यार मैंने रखिया असूस विवबुक अल्ट्रा फिफ्टिन को अगर इस लैप्टॉप की बात करूं सबसे पहले यह 2020 मॉडल है एंड आपको स्लिम और स्टालिश दिजाइन देखने को मिल जाते हैं इसके कलर वगरा बहुत प्यारे आते हैं वह अगर आपको एक स्लिम और स्टालिश दिजा मिलेगा स्टोरेट की बात करूं आपको 8GB मिल जागी अपोघर आप 16 जीबी तक कर सकते हो प्लस आपको 256GB SSD देखने मिल जाते है इक बात करों आपको के बचेड में अचुस विवबुक अल्टरा फिफ्टिंग देखने मिल जाती है तो यह जाती है तो यार में में आपको बता दिया असूस विवबुक अल्टरा 15 के भी इसके स्पैसिफिकेशन पूरे तगड़े आपको आई 311 इंजमिलेशन के साथ मिल जाता है जो की लेटेस्ट पर सैसर उसके आपर तो कोई भी नहीं देखने को मिलता है एंड इसके प्राइस की बातों को 41,000 के बजर में मिल ज बत करने से पहले मैं आपको कह देना चाता हूँ अगर आपका विजर 45,000 तक हो जाता है अब इस लग्टाप के और चल जाना अगर आप मतलब 40,000 ही पे कर सकते हो तो असूस विवबुक अल्टरा 15 आपके लिए बैस डील हो सकते है अगर आप 40,000 भी नहीं पे कर सकते है तो सब्सक्राइब को आपके साथ मिलता है स्टोरेज की बातों को 8GB मिल जाते है एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो प्लस आपको 5,000 GB SSD देखने को मिल जाते है ग्राफिक कार की बातों को नवीडिया जीफो एमेक्स 350 देखने को मिल जाता है जो कि 2GB ग्राफिक कार प्रेडी सिस् एक्सट्राइब कर सकते हो लाप्तॉप पूरा लुटेड मिल जाते है अगर आपने कोई भी हैवी सॉफ्टर यूज करना है प्रोग्रामिंग करते हो और करते हो अर्फिटेक्शन की स्टड़ी करें उसके बाद भी अगर आपने फोटो एट्टिंग करनी है एंड अगर आ मैंने आपको टॉफ फाइब बता दिये जो भी आपके बिदेड में सेट बैठता है आप उसक्यों जा सकते हो अगर आपको आई थ्री भी देखने को मिलता ना यार वो टैंथ जनुरेशन चाहिए 11 जनुरेशन के साथ मिलता है जो की बहुत ज्यूदा तगड़े कोई भी लिंक के मैंने परवाइड किया आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे तो चागूर कर लेना अगर आप चागूर करना जाते हो आपके लिए ब्यास्ति लिए हो जाए देखना भी जाए तब ही मैंने सबीके लिंक दिये हुए अगर आपने के साथ कोई नया टॉपिक लिक राएंगे आपके साथ शियर करेंगे थैंक यू